बट एक्चुअली उस घर में कोई भी जेन्युइन नहीं है। टीना काफ़ी कंफ्यूज लग रही थी मुझे थ्रू आउट, और शालीन भी कहता है कि वो काफ़ी कंफ्यूज हो रहा है और दरार बहुत जल्दी आने वाला है।
biggboss के घर से वापस आ चुकी है श्रीजिता, और श्रीजिता इस बार की जर्नी कैसी रही?
इस बार की जर्नी पिछले बार से डेफिनेटली बहुत बढ़िया थी क्योंकि ऑलमोस्ट, अ, तीन गु-, तीन गुना ज़्यादा समय मिला और, अ, हाँ, थोड़ा सा दुख है, ऐसा लग रहा है कि मतलब फिनिशिंग लाइन, बॉर्डर लाइन तक पहुंचते पहुंचते अभी भी और तीन चार हफ्ते अगर खींच लेती तो बेहतर होता। अ, पर फिर भी मैं खुश हूँ कि मुझे दोबारा जाने का मौका मिला। अ, मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ कि, अ, मुझे ये opportunity milli. I consider myself lucky to be back and kind of complete my journey जो एकदम अधूरा रह गया था, अ, पिछली बार।
तो, अ, पिछली बार का टाइम कम था लेकिन लोग वही थे, तो इस बार उन लोगों में क्या-क्या चेंजेस मिले और कुछ फ़र्क लगा?
अ, बहुत फ़र्क लगा। अ, म, अ, प्रियंका के साथ दोस्ती इस बार, अ, री-, रिबिल्ड हुआ, जो कि फ़र्स्ट टाइम नहीं हो पाया था इतना अच्छे से। अ, निमृत के साथ दूरी महसूस हुई। अ, शिव के साथ ज़्यादा क्लोजनेस बॉन्ड हुआ मेरा एक दोस्ती वाला। और, अ, बाकी लोग भी मुझे, अ, काफ़ी अच्छे और जेन-, जेन्युइन लगे थे पिछली बार, क्योंकि समय इतना कम था। बट एक्चुअली उस घर में कोई भी जेन्युइन नहीं है।
ये जो मतलब जो एंगल वहाँ पर जो देखने मिला है, क्या बाहर आने के बाद भी यही मिलने वाला है आपको उन सबसे कर जब मिलोगे तो?
बिल्कुल, अ, मैं अगर बाहर, अ, किसी से मिलना चाहूँगी वो, अ, प्रियंका होगी, शिव होगा और, अ, साजिद जी। अ, अ, अदरवाइज़ मुझे नहीं लगता है मुझे किसी से ज़्यादा मिलने की कोई उम्मीद है, अ, मतलब ख्वाहिश है।
ओके, तो, अ, सबसे ज़्यादा इस बार के टास्क वगैरह में कितना मज़ा आया और, अ, सब लोगों ने इस बार का फैमिली जो सेक्शन था, फैमिली वाला जो सेगमेंट्स रहे हैं वो काफ़ी <laughs> एंजॉय किया है, तो उसके बारे में क्या?
फैमिली वीक वाज अमेजिंग, क्योंकि पहली बार biggboss की हिस्ट्री में ऐसा हुआ। biggboss हमारे लिए इस बार इतना ज़्यादा जेनरस है कि उन्होंने पंद्रह बीस मिनट के जगह पे एक पूरा दिन घर वालों के साथ रहने दिया। और वो इतना ख़ास इसीलिए है क्योंकि जहाँ पे आप रहते हो, अ, पिछले बार ऐसा हुआ कि बाहर आके कहीं मिले गार्डन एरिया में या कहीं पे, पिछले जो जितने भी सीजन्स हुए होंगे, अ, पर इस बार हम क्या-क्या करते हैं घर में, कैसे खाना बनाते हैं, किचन से लेके बेडरूम से लेके गार्डन एरिया से लेके पाउडर रूम से लेके सारी स्टो-, अ, जो कहानियाँ हैं वो हम अपने घर वालों को क-, बता पाए, कह पाए और एक दिन उनके साथ वो जर्नी जी पाए, which was very beautiful. और, अम, बाकी जो सेलिब्रेशंस था, मैं, मुझे लगता है मैं बहुत ही लकी हूँ कि एकदम अच्छे समय पे गई थी कि जाते ही क्रिसमस, जाते ही नहीं, जाने के, के कुछ हफ्ते बाद Christmas, new year's, M C Stan का, न, फट्टे एकदम रावस, शो का कॉन्सर्ट, उसके बाद हमारा कुछ ना कुछ कॉन्स्टेंटली चल रहा था during Christmas and New Year's. हाँ, फैमिली वीक, तो बहुत ही बढ़िया था।
सबसे ज़्यादा एंटरटेन कौन कर रहा है अभी घर में आपके हिसाब से?
Uh, सबसे ज़्यादा एंटरटेन अर्चना करती है, घर में नहीं, घर के बाहर। घर वालों को तो सर खा लेती है वो, मतलब आए, बट uh, मतलब है उसमें कुछ बात है जो।
और सबसे ज़्यादा गेम प्लॉटिंग अभी भी कौन कर रहा है?
गेम प्लॉटिंग मैं एग्जैक्टली नहीं कहूँगी, पर साजिद जी को ना गेम की समझ बहुत अच्छे से है। uh, वो मतलब not that he is making strategies और anything, he is just intelligent enough to understand the game. तो उनको गेम की समझ बहुत अच्छे से है।
तो क्या लग रहा है इस बार अब विनर के उसमें आप किसको देखना चाहती है या कौन बन सकता है आपके हिसाब से, क्या लग रहा है?
मैं देखना चाहूँगी शिव या प्रियंका में से कोई एक, और मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं उन दोनों में पोटेंशियल है to go till top 2। और शिव बहुत शिद्दत से कोई भी टास्क करता है घर में, मतलब हम सब कोशिश करते हैं, but he is genuinely good, क्योंकि वो रोडीज़ किए किए हैं, फिर biggboss मराठी में भी थे, तो उनका जो तरीका होता है कोई भी टास्क को करने का वो बहुत अमेजिंग होता है।
अच्छा, घर की हॉट न्यूज़ अगर की बात करें, अगर सृजिता को देनी हो तो वो क्या दोगी बाहर आके वहाँ की हॉट न्यूज़?
हॉट न्यूज़ ऐसे तो आप लोगों को सब कुछ ही पता है। अम, तो अगर घर की हॉट न्यूज़ की बात किया जाए तो जिस तरीके से आप लोगों को शायद बाहर मंडली का प्यार या मंडली का कनेक्शन दिख रहा है, मैंने एक्चुअली एपिसोड्स देखे नहीं है तो मैं बोल नहीं सकती हूँ एग्जैक्टली, बट घर के अंदर थी तो जितना आपको दिख रहा है उससे कहीं ज़्यादा मुझे पता है, क्योंकि 24 घंटा रह के आई हूँ, तो उतना लव और कनेक्शन एक्चुअली है नहीं मंडली के बीच में। आ, कहीं ना कहीं आ, वो लोग साथ में है for votes and for supporting each other. Definitely इतना 3 महीना अगर साथ में आप रहो तो एक कनेक्शन तो हो ही जाता है, पर इतना भी वो लोग फैमिली नहीं है और दरार बहुत जल्दी आने वाला है।
अच्छा, टीना और शालीन के लिए क्या कहना चाहेंगे जो वहाँ पे मतलब आप लोग झगड़े कहेंगे सुलझाने में भी साथ में थे या एडवाइस देने में भी साथ में थे, मतलब आपने देखा है तो उस पर कुछ?
Uh, मैंने uh, कोशिश किया, शालीन को जाते भी मैंने समझाने की कोशिश की थी। uh, टीना काफ़ी कंफ्यूज लग रही थी मुझे थ्रू आउट, क्योंकि वो कभी-कभी ये प्रियंका ने भी उसे कन्फ्रंट किया था कि तू जाने अनजाने में जेस्चर्स ऐसे कर देती है जिससे दूसरे वाले को लगेगा कि obviously you are giving signs कि uh, आपको पसंद है वो इंसान, और आपको अगर एक्चुअली इतना नहीं पसंद है वो इंसान तो आप वो जेस्चर्स आउट ऑफ केयर, जो उसने बोला था मैं आउट ऑफ केयर करती हूँ, तो मत किया करो, क्योंकि चीज़ें ऑलरेडी बहुत कॉम्प्लिकेट हो चुकी है और टॉक्सिक हो चुका है दोनों के लिए और बाकी जो उनके आसपास भी रह रह रहे उनके लिए भी। और शालीन भी कहता है कि वो काफ़ी कंफ्यूज्ड हो रहा है क्योंकि वो जेस्चर्स ऐसे करती है।
तो मुझे लगता है दोनों के दोनों बहुत कंफ्यूज्ड है, पर कहीं ना कहीं शायद शालीन की तरफ से फीलिंग्स जो था वो जेन्युइन था टीना के लिए।
तो अब biggboss के घर से बाहर हो, what next, क्या सबसे पहले ऑप्ट करेंगी Sreejita?
Um, uh, actually it depends on God. जो वो चाहेंगे, जो किस्मत में होगा, uh, जो होनी होगी वो वो होगा। And whatever it is मैं बहुत ही हैप्पीली उसे एक्सेप्ट करूँगी, but would love to get into another reality show soon, क्योंकि रियलिटी शो पहली बार करके मुझे समझ में आ रहा है जो मज़ा है uh, वो डेली सोप में शायद उतना नहीं है। वहाँ पे एक्टिंग करके बहुत मज़ा आता है और यहाँ पे बीइंग रियल सेल्फ करके आपको बहुत मज़ा आता है।
तो एक मज़ेदार इंसिडेंट जैसे अभी रिसेंट ही हुआ जब टीना की मम्मी घर में आई और आ, तब अर्चना ने कहेंगे, अर्चना ने जो है पूरा माहौल वहाँ पर जो है वो कर दिया था। तो वो कुछ बताएंगी मतलब एक्चुअल क्या माहौल था?
एक्चुअली ये हुआ था कि मे, मेरा बैक था आंटी की तरफ और जिस तरीके से आंटी आके मुझे हग किया, क्योंकि टीना और मेरे बीच में भले ही दो तीन साल से आ, बिल्कुल we were not in touch, जो हमने शो में भी शायद बहुत बार मैंने मेंशन किया, आ, लेकिन आंटी के साथ आ, मेरी मम्मी की दोस्ती रही, क्योंकि बच्चों की वजह से वो they are mature people right, मम्मियाँ हैं, तो मेरी मम्मी भी टीना से बहुत प्यार करती है और आंटी भी मुझसे बहुत प्यार करती थी शायद। तो आ, हमेशा वो बहुत खूबसूरत रहा मेरा और काकी माँ के साथ। तो वो जब आके मुझे हग किया तो मुझे ना वो एकदम अप्रैल में मैं जब लास्ट आंटी से मिली वो याद आ गया और वो ममता वाली feeling I. And I relate Tina's mum with my mum, क्योंकि दोनों बड़ी बिंदी लगाते हैं, हाँ, तो uh, दोनों की दोस्ती भी है, इसीलिए मैं रिलेट करती uh, हूँ। पर बाद में जब और अर्चना कॉन्स्टेंटली हंसे जा रही है और कह रही है कि बात कुछ और है भैया, आपको समझ नहीं आ रहा है। और मैंने और साजिद जी ने बाकायदा चिल्ला के बोला पागल है क्या, ऑब्वियसली श्रीजिता को वो दस साल से जानते, साजिद जी ने भी बोला वो श्रीजिता समझ के हक किए, और मैंने तो आंटी का एक्सप्रेशन नहीं देखा, तो मुझे लगा हक करके शायद उसके बाद टीना को ढूंढ रही है कि कहाँ है टीना। बाद में जब पता चला कि उन्होंने एक्चुअली गलती से हक किया था और uh, मुझे uh, आंटी के मतलब आंटी से थोड़ा कोल्ड वाइब मिला, which is absolutely understandable, क्योंकि शो बाहर भी अपने मम्मी पापा देख रहे हैं तो डिफरेंट चीज़ें होती है घर के अंदर, तो वो जब देखते हैं तो मम्मी माँ बाप के ऊपर एक you know एक रिपरकॉशन होता है। बट या भले ही अपनी बेटी समझ के किया होगा hug, but it was nice, it was beautiful.
तो क्या, क्या कुछ बोलना चाहेंगी, इतना प्यार मिला है ऑडियंस से?
Uh, मैं यही कहना चाहूँगी सारे दर्शकों से कि आप लोगों ने इतना प्यार किया, इतने वोट्स भेज भेज के, क्योंकि मैं तो हर हफ्ते, मतलब मेरा तो नॉमिनेशन कंपलसरी था हर हफ्ते, तो आपको बार बार वोट्स भेज के मुझे बचाना पड़ा। I am very grateful about that, thankful to you all. ऐसे ही आप प्यार करते रहिए और ऐसे ही मेरा साथ देते रहिए।
Thank you and all the best.